नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ दो तरह के नमक पारे। उसमें सबसे पहले मैं आज आपको बताऊंगी खस्ता नमक पारे। ये बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, एकदम खस्ता बनते हैं। खास करके आप इसे चाय के साथ खाएं, ऐसे ही बच्चों को दीजिए, बहुत ही पसंद आएंगे। और दूसरे मैं आपको बताने जा रही काजू मसाला नमक पारे। ये भी बहुत ही मज़ेदार लगते हैं, एकदम मसाले से भरपूर ये नमक पारे दोनों ही मज़ेदार लगते हैं और बनाना भी काफ़ी आसान है। तो बिल्कुल भी देर नहीं करते, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम बनाएंगे खस्ता नमक पारे। तो उसके लिए बाउल में हमें डालना है दो कप मैदा। इसके अंदर एक चम्मच अजवाइन को मसल कर डालेंगे। इसी के साथ एक चम्मच नमक आप अपने स्वाद के अनुसार भी डाल सकते हैं और मोइन के लिए तीन से चार चम्मच तेल। अब अच्छे से मिलाना है। जितना अच्छा आप मोइन करेंगे उतना ही आपके जो नमक पारे वो खस्ता बनेंगे। तो यहाँ पर देखिए हाथ में ये बंध रहा है। बंधने के बाद जब आप तोड़ रहे तब टूट रहा है, तो ये अच्छा मोइन है। पानी मैंने एक कप लिया है, थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और आटे को गूंदेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं थोड़ा थोड़ा कर कर ही डाल रही हूँ पानी। आटा नहीं ज़्यादा कड़क होना चाहिए, ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंदना है। और ये एक कप पानी में से दो चम्मच जितना बच चुका है। हल्का सा तेल लगाकर इसे ढककर बीस मिनट तक रख देंगे। बीस मिनट हो चुके हैं। आटे को फिर से तेल लगाकर चिकना कर लेंगे और इसे हम तीन हिस्सों में इस तरह से बांट लेंगे। और ये जो तीनों हिस्से मैंने निकाले हैं इसे हम मसल लेंगे दोनों हाथ के बीच में। उसके बाद तेल गरम करने रखा है, तो गैस की आंच को बिल्कुल धीमी करें और तेल जो एकदम धुएंदार गरम नहीं करना है, हल्का गरम करना है। तो जब तक ये गरम हो रहा है हम नमक पारे बना रहे हैं। तो यहाँ पर एक लोई ले ली है और इसे बेलना है। देखिए जो मैदे की रोटी हम बेलते हैं वैसे वो सिकुड़ती है, पर ये बिल्कुल भी नहीं सिकुड़ रही है क्योंकि अच्छे से हमने पानी डाला है और इसे रेस्ट भी दिया है बीस मिनट का। देखिए रोटी से थोड़ी मोटी होनी चाहिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर जिससे हम पिज़्ज़ा कट करते हैं वो ले लिया है। इससे हम लंबी पट्टियाँ काटेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप नाइफ़ यानी कि चाकू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लंबी पट्टियाँ काटने के बाद इस तरह से टेढ़ा काटेंगे और ये जो एक्स्ट्रा का आटा है, ये जो छोटे-छोटे हैं, इसे हम निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने ये नमक पारे बना लिया। आप इसे डायमंड शेप में भी कट कर सकते हैं। हल्का सा आटा मैंने डालकर देख लिया, देखिए हल्का हल्का सिक रहा है, एकदम धुएंदार गर्म ना करें तेल को। अब इस तरह से नमक पारे डालेंगे और इसे एक से आधी मिनट तक बिल्कुल भी छुएंगे नहीं। एक मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये बिल्कुल तैर रहे हैं। तो इसे हमें बिल्कुल धीमी आंच पर एकदम खस्ता होने तक इसे तलना है। तो जब तक ये फ्राई हो रहे हैं हम दूसरे भी इस तरह से बना लेंगे। इस तरह से बेलना है, फिर उसे कट करना है एक्स्ट्रा का निकाल कर और बना लेने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया सा कलर आ चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे क्योंकि निकालने के बाद भी हल्का सा इसका कलर और बढ़ जाता है।
तो यहाँ पर देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। इसी तरह से हम सारे तेल में डालकर बचे हुए नमक पारा भी तलकर तैयार करेंगे। आँच आपको बिल्कुल धीमी रखनी है और इस तरह से बढ़िया आप देख सकते हैं कितने खस्ता हमारे ये नमक पारे बनकर तैयार है, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगते हैं और इसे एक से दो महीने तक आप रख सकते हैं। तो चलिए अब काजू मसाला नमक पारे बनाते हैं, ये भी मज़ेदार लगते हैं। उसके लिए आपको बाउल में डालना है दो कप मैदा, एक चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चम्मच अजवाइन को मसल कर डालना है, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा और मोइन के लिए दो चम्मच घी। अच्छे से सबको मिलाना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिला लिया। देखिए हाथ में इस तरह से ये बंधना चाहिए। देखिए कितना परफेक्ट है, जब आप तोड़ रहे हैं तभी टूट रहा है। इस तरह से हो तो उसके बाद मैंने एक कप पानी लिया है, थोड़ा थोड़ा कर कर डालेंगे और आटा गूंदेंगे। आटा ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम, मीडियम आटा गूंद कर आपको तैयार करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मीडियम आटा गूंद कर मैंने तैयार कर लिया है और ये पूरा कप इसमें इस्तेमाल हो चुका है। अब इसे ढककर हम 30 मिनट तक रख देंगे। इसके लिए मसाला बनाने के लिए आधी चम्मच नमक, आधी चम्मच आमचूर पाउडर, आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच सेंधा नमक और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इन सबको अच्छे से मिला लेना है। आप अपने मनपसंद मसाले भी डाल सकते हैं काजू के ऊपर। 30 मिनट हो चुके हैं, ढक्कन को हटाकर तेल लगाकर इसे हमें चिकना करना है। तो यहाँ पर मैंने चिकना कर लिया है। अब आटे को हम दो हिस्सों में बांट लेंगे। अब दोनों हिस्सों को इस तरह से हाथों के बीच में मसल लेंगे और थोड़ा सा चकले पर भी आप कर सकते हैं। देखिए इस तरह से। अब तेल गरम करने रख रही हूँ तो आँच को आपको धीमी ही रखना है और तेल एकदम धुएंदार गरम ना करे, हल्का गरम चाहिए। तो इस तरह से तेल डाल दिया, जब तक ये गरम हो रहा है हम बना लेते हैं। तो इस तरह से अब इसे बेलना है, इसे आपको मोटा ही रखना है। देखिए इस तरह से उठाते जाए और इसे बेलते जाएँ। तो यहाँ पर देखिए इतना मोटा होना चाहिए। अब उसके बाद आप छोटे काजू नमक पारे बनाना चाहते हो तो छोटा ढक्कन ले, बड़े बनाना चाहते हो तो बड़े ले। रोटी का किनारा काट ले, उसके बाद देखिए ये आधे चाँद की तरह निकाल ले। तो देखिए कितना बढ़िया काजू निकल गया है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आप छोटे भी बना सकते हो तो छोटा ढक्कन ले कोई भी बॉटल का, या तो फिर आप अगर हमारी तरह बड़े बनाना चाहते हो तो इस तरह से बड़े ले। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। इसी तरह से ये सारी रोटी में से जो किनारा है उसे निकाल लेना, उसके बाद इस तरह से ये काजू निकाल लेना है और ये जो एक्स्ट्रा का आटा है उसे हम फिर से आटे में मिलाकर दूसरे बना लेंगे। तेल गरम हो चुका है, इसे डालेंगे। देखिए इस तरह से ये एक बारी में जितने डल रहे हैं उतने डाल देने हैं और फिर इसे एक से आधी मिनट तक नहीं छूना है। उसके बाद इसे आपको धीमी आंच से मध्यम आंच के बीच में तलना है। तो यहाँ पर ये जैसे देखिए हल्के हल्के सिकना शुरू हो जाए तो आँच को फिर आप मध्यम कर ले और इसे एकदम अच्छे से तल ले। तो देखिए ये तलकर तैयार है। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। अब इसे हम बाउल में निकालेंगे और इसी तरह से दूसरे भी तल लेंगे। सिर्फ आपको इसमें ध्यान रखना है कि जो बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डाली है वो आप एक चौथाई चम्मच जितनी डालें, ज़्यादा डालेंगे तो ये काजू आपके फट सकते हैं तेल में जाकर।
तो इस तरह से मैंने ये सारे काजू तैयार कर लिए। अब जो मसाला हमने बनाया था वो डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया, आप मसाले अपने मन के हिसाब से जो भी आपको पसंद है आप वो डाल सकते हैं। हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेंगे ताकि जो ये बचा हुआ मसाला है नीचे वो भी लग जाए। तो लीजिए, तैयार है एकदम बढ़िया वाले मसाले काजू नमक पारे जो खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। तो आप इस रेसिपी को दोनों को ट्राई कीजिए, मुझे कमेंट्स बताएँ आपको कैसी लगी है। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.